कोशिश करते हैं कि जब वो चुनावी माहौल में सभा करने जाते हैं तो किस तरह की चीजें वो भाप पाते हैं। ब्रजेश जी, आपका स्वागत है बहुत बहुत News1 India में।
उसे कह दो।
और जहां तक ब्रजेश जी की बात है तो ब्रजेश जी के बारे में थोड़ा सा मैं आपको बताना चाहूंगा। ये कांग्रेस के साथ भी रहे, बसपा में ये लंबे वक्त तक रहे, मायावती इनके ऊपर काफी भरोसा करती थी, लेकिन 2017 के चुनावों से ठीक पहले ब्रजेश पाठक जी का थोड़ा सा हृदय परिवर्तन हुआ और उन्होंने भारतीय जनता पार्टी का दामन थाम लिया। और ब्रजेश जी के साथ सबसे खास बात यह है कि आज जिस तरीके से उन्होंने भारतीय जनता पार्टी के चाहे संगठन के कार्यकर्ता हों या भाजपा के कार्यकर्ता हों, उनसे इतनी अच्छे रिश्ते उन्होंने बना लिए हैं और इस तरह से भारतीय जनता पार्टी में मिलजुल गए हैं कि उनको देखकर नहीं लगता कि अभी ये 2017 के चुनाव से पहले ही भारतीय जनता पार्टी में शामिल हुए हैं। जिस तरह से कार्यकर्ताओं का हुजूम इनके घर के बाहर खड़ा लगा रहता है, ऐसा लगता है कि पता नहीं कितने वर्षों से भारतीय जनता पार्टी में है। ये ब्रजेश जी की बहुत खास बात है। ब्रजेश जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका आपका News1 India में। और सबसे पहला मेरा सवाल आपसे ये है
बहुत बहुत धन्यवाद, आभार आपका।
ब्रजेश जी, सबसे पहला मेरा सवाल आपसे यह है कि भारतीय जनता पार्टी ने एक नारा दिया है कि अब की बार 400 पार, और उत्तर प्रदेश में तो 80 सीटें हैं, इसलिए 80 पार का नारा तो यहाँ पर आप नहीं दे सकते, लेकिन मैं आपसे ये समझना चाहूंगा कि 80 में से 80 का लक्ष्य आपने लिया है। जब कांग्रेस का बहुत ही सुनहरा वक्त था तो उस वक्त कांग्रेस भी 80 में से 80 सीटें नहीं जीत पाई थी, तो आप लोगों के पास क्या ऐसी स्ट्रेटेजी है जो आप 80 में से 80 सीटें जीतेंगे? दर्शक जरूर जानना चाहते हैं।
देखिए, उत्तर प्रदेश राज्य में माननीय मोदी जी की गरीब कल्याण योजनाएं जन जन तक पहुंची हैं और जिस ढंग से 14 से 24 तक केंद्र की सरकार ने और 17 से 24 तक अभी तक उत्तर प्रदेश सरकार ने काम किया है, जन जन का भरोसा भारतीय जनता पार्टी के प्रति लगातार बढ़ रहा है।
हम्म। हम्म।
माननीय मोदी जी अभिभावक के रूप में प्रदेश के जन जन में विश्वास जीत चुके हैं और एक लहर मोदी जी की उत्तर प्रदेश में चल रही है। उत्तर प्रदेश की कानून व्यवस्था को पूरे देश में नंबर एक पर माना गया है।
हम्म।
लोगों का मानना है कि भारतीय जनता पार्टी ही बेहतर शासन दे सकती है।